इसीलिए सच एक आया है, जो पानी से नहाता है वो सिर्फ और सिर्फ तन के कपड़े बदलता है और जो पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। जी हाँ दोस्तों, जो पसीना आपने ट्विटर पे बहाया है उसका सच में रिवर्ट मिलना स्टार्ट हुआ है। इसका ये मतलब नहीं है कि आपकी डिमांडें मांग ली, मान ली गई हैं, लेकिन हाँ बिल्कुल ये बात सरकार तक पहुंच गई है कि जो उन्होंने गलती करी है इन युवाओं के साथ में धोखा कर कर, उन्हें पागल बेवकूफ़ समझकर, वो गलती बहुत भारी पड़ने वाली है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा आगे वीडियो में कि क्या कुछ अपन लोगों ने अब तक किया और क्या कुछ अपन लोगों को अब करना है। और ये जो मुहिम चलाई है सभी यूट्यूब और सोशल मीडिया की साइट्स के थ्रू से, जितने भी यूट्यूबर्स हैं या फिर जितने भी फैकल्टी हैं, स्टूडेंट्स हैं, जिन्होंने मिलके इसको मुहिम को चलाया है, उसको सक्सेसफुल मनाना है और सक्सेसफुल बनाने तक रुकना नहीं है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि अब करना क्या है। तो सबसे पहले तो आपको अपनी प्रोफाइल फ़ोटो, चाहे फेसबुक, व्हाट्सएप या जहाँ कहीं भी आपकी प्रोफाइल फ़ोटो है, इंस्टाग्राम या आपका ट्विटर हैंडल, वहाँ पर इस तरीके से एक ब्लैंक पेपर पे मैं भी बेरोज़गार लिखकर आप फ़ोटो लगाएं, ताकि इनको ये पता चल जाए अगर ये इन केस अपना जो हैशटैग चल रहा है speak up for SSC railway students, और दूसरा जो हैशटैग है वो है speak up for SSC railways student, ठीक है ना। तो ये जो हैशटैग चल रहा है, अगर इसको डिलीट भी कर दिया जाता है, इसको स्कैम या स्पैम मानकर इसको ब्लॉक भी कर दिया जाता है, तो ये जो चीज़ है ये सबको दिखेगी। ये जो मैं भी बेरोज़गार हूँ, इतने टाइम तक ट्रेंड चल रहा था, इन्होंने लिखा था मैं भी चौकीदार, हम चौकीदार, ये सारे जो चौकीदार थे इनको पता नहीं चलना चाहिए कि मार्केट में बेरोज़गार नाम करके भी कोई चीज़ है, ठीक ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग यही काम कीजिए, इस तरीके की एक फ़ोटो अपनी प्रोफाइल पर लगा लीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं कि देखिए ये है आपकी अब तक की सफलता। आज सुबह 11 बजे से जो आपने कैंपेन स्टार्ट किया था उसके परिणाम देखिए। सबसे पहले दिन ही ये ट्विटर जो आपका हैशटैग है सिर्फ इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड वाइड में फर्स्ट नंबर पे ट्रेंड कर रहा है। अब ये इतनी बड़ी अचीवमेंट नहीं है, अचीवमेंट ये है कि इसको रखना है अपन को, इस ट्रेंड को बनाए रखना है आने वाले कुछ दिनों तक, जब तक कि अपनी बातें सुन ली नहीं जाती है। सोशल मीडिया ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म बचा है स्टूडेंट्स के लिए जो आवाज़ उठा रहा है और आवाज़ उठाता रहेगा, क्योंकि जो अगर प्रिंट मीडिया और अपन बात करें प्रेस मीडिया की, तो यहाँ पर तो ये हालत हो चुकी है कि इनका ये कहना है कि जो ये डिसलाइक आप देख रहे हैं, ये डिसलाइक विदेशों से आ रहे हैं, इंडिया से केवल और केवल दो परसेंट डिसलाइक हुए हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जो ये वीडियो अपलोड करा था मन की बात, इसमें 4.3 मिलियन लोगों ने इसको वॉच किया। वहीं डिसलाइक की अगर बात करें तो नौ नौ लाख पैंतीस हज़ार लोगों ने इसको डिसलाइक किया है। तो ये बात कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को भी ये बात पता चल चुकी है कि ये जो बात हुई है एक्चुअल में आप खुद इस चीज़ को सोचिए कि आप यहाँ पर इनका ये कहना है कि ये अपने मन की बात कर रहे हैं, इसका मतलब इनके मन में बेरोजगारी का मुद्दा ही नहीं है, इनके दिमाग में बेरोजगारी का मुद्दा ही नहीं है। क्योंकि ये क्या करते हैं, ये करते हैं कि आप तो सिर्फ फॉर्म भरो और एग्ज़ाम और रिज़ल्ट पर विश्वास मत करो कि वो कब आएगा कब नहीं आएगा। जैसा कि आपने पहले सुना हुआ है कि कर्म करो फल की चिंता मत करो, तो यहाँ पे इन्होंने ये ट्रेंड बना लिया कि आप फॉर्म भरो, रिज़ल्ट और एग्ज़ाम की चिंता मत करो, ठीक है ना। तो ये हालत हो चुकी है। नेक्स्ट आपको बताऊँ, एक वीडियो अपलोड करा गया था कल भारतीय जनता पार्टी के, यहाँ भी डिसलाइक देखिए आप, चार लाख चौरासी हज़ार लोगों ने इसको देखा, एक लाख छः हज़ार लोगों ने इसको डिसलाइक किया। मतलब ये जो आप नेगेटिविटी मार्केट में है, ये इनको पता चल रही है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सरकार गलत कर रही है, जो कि इनको पता चल रहा है कि इन्होंने कुछ ना कुछ युवाओं के साथ गलत किया है। एक तो मैं सबसे पहली शुरुआत हो चुकी है, अब अपन को ये बताना है कि आप हम सभी स्टूडेंट्स के साथ में क्या गलत कर रहे हो। वहीं जो नेक्स्ट वीडियो है वो आप देख लीजिए, यहाँ पर अपलोड किया गया था एक वीडियो, ये भी मन की बात का था, इसमें भी चार लाख लोगों ने देखा, अड़तीस हज़ार लोगों ने इसको डिसलाइक करा है। वहीं नेक्स्ट बात करें पीएमओ, देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी <laughs> हंसने वाली बात यह है कि यहाँ पर कमेंट सेक्शन को ऑफ कर दिया गया है। जी हाँ बिल्कुल, कमेंट सेक्शन को ऑफ कर दिया गया है, क्योंकि इन अगर ये कमेंट सेक्शन को ऑन करते तो ये जो दो परसेंट वाली बात बोल रहे हैं ना कि दो परसेंट ही इंडिया के, तो इनको कमेंट में पता चल जाता है कि कितने परसेंट इंडिया के और कितने परसेंट बाहर के हैं। शायद दो परसेंट बाहर के होंगे, वो भी नहीं, पॉइंट टू परसेंट ही होंगे, बाकी सारे इंडिया डिसलाइक कर रही है, इंडिया के स्टूडेंट, इंडिया का यूथ डिसलाइक कर रहा है। यहाँ पर बहुत बड़ी गलती की जा रही है सरकार द्वारा कि इन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना, अभी जो Twitter campaign चल रहा है इसको कंटिन्यू रखना है, अभद्र भाषा का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। आप लोग एजुकेटेड हैं, उन जाहिल गवारों की तरह नहीं हैं जो गालियों से बात करते हैं। अपनी बात स्पष्ट करें, स्पष्ट बात, स्पष्ट बात बताएं कि हमें क्या डिमांड है हमारी। बिल्कुल बताइए कि आपका जो SSC का एग्जामिनेशन है टीयर थ्री, उसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, डिले क्यों हो रहा है, प्रोसेस स्मूथ होना चाहिए, इसमें चेंजेस लेके आइए। साथ में आप ये भी बताइए कि एनटीपीसी का क्या चल रहा है, डेट एग्ज़ाम्स जो है एग्ज़ाम डेट वो डिक्लेयर नहीं हो रही है। तो इन सारी चीज़ों के अपने मुद्दों को एक सिंपल भाषा में ट्वीट करने की कोशिश करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. हमारे साथ में जुड़े रहिए इस मुहिम में, आगे भी हम आप सभी के साथ में बिल्कुल खड़े रहेंगे और आगे भी इस तरीके के वीडियो लेके आते रहेंगे। वीडियो को इतना लाइक करिए, इतना शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो सबके पास में पहुंच सके। Thank you so much.